बढखल की दो प्रमुक समस्याएं और अंत में यह बता दे ना कि बढखल की चुनावी जो हवाएं फिजाएं क्या संकेत दे रही हैं कौन चुनाव जीत सकता है मैं बिजय परताब का जो कॉंगर से केंडिडेट हैं उनका एक भाषन सुन रहा था जी सोचल मेडिया पर रही है वो कह रहे थे उस बाषन में कि जो भारती ज़ता पार्टी ने जिनको केंडिडेट बनाया बीजय पी को पढखल का केंडिडेट नहीं मिला है क्या यह भी अच्छे से याद है उनका वारह में पयान भी चपा था कि भई हम एक्शन लेंगे और बख्षान ली जाया किसी को अधिया जाती है कि एफाइया हुई जाती है कि इसका मतलब सरकार के नजर में उदोशी नहीं है क्या विपश की साजिस्त तो नहीं है जरेशत लग्खा क्यों चुनान है जब कि यार रो जाना रो जाता था कि प्लेशों का पीछा कर रहे हैं धर पकड़ करने के लिए यह वो स्वाजवाले जी पताएं कि क्या यह ज़ों आपने बताया इसका आम जंता पर भी कुछ प्रभाव है क्यों नहीं पड़ेगा दोस्तो नमस्कार हिंदी फिल्मों में गाना है चेहरा क्या देखते हो दिल में उतर कर देखो ना हलाकि ये गाना जो है ये जो संगीत है ये प्रेमी यूगल के लिए है लेकिन अगर मैं चुनाओ में कहूं तो प्रेमी यूगल तो जन्ता और कैंडिडेट है यानि कि मद्दाता और प्रत्याशी भारती जन्ता पार्टी ने इस चुनाओ में कई प्रयोग की हैं और एक प्र अगर चहरा बदला ओल्ड फरिदाबाद में फरिदाबाद 89 में तो नरंदर गुपता की जगे वापस आ गए विपुल गोयल हतीन के अंदर चहरा बदला परवीन डागर की जगा मनोज रावत और होडल में चहरा बदला जगदीश नायर की जगा हरिंदर रामृतन मैं आपसे चर्चा में हूँ फरिदाबाद की बडखल विधान सभा को लेकर बडखल विधान सभा में सीमा त्रिखा की जगा धनेश अदलखा को केंडिडेट बनाया है कितना फायदा होगा कितना नुक्सान होगा धनेश अदलखा का जो मैंने बताया कि चेहरा क्या देखते हो यानि कि अगर सीमा त्रिखा का चेहरा नहीं दिखेगा और धनेश अदलखा का चेहरा सामने आएगा तो वो जंता के बीच में क्या संदेश देगा कुछ इनी बातों को लेकर मैं चर्चा में हूँ और चर्चा में मौजूद हैं देविंदर सुर्जेवाला जी सुर्जेवाला जी बढखल विधान सवाद छेत्र के मद्दाता भी है फरिदावास सेक्टर 21C में आपका निवास है तो आप तो हांके मद्दाता भी हो गए तो चेहरे को ठीक से पहचान लोगे धरेश अदलक्खा वर्सिस सीमात रिखा परेन की बात कर लें कितना वीजेपी को फायदा होगा कुछ भी फायदा नहीं है चेहरा बदलने की जोड़ क्या आन पड़ी होगी वीजेपी को बस कुछ ऐसा तोजर्बा या अजमाइस के तोर पर वीजेपी नह सोचा कि वही सायद लेकिन प्रेक्टिकली और धरातल पर तो मुझे लगता है कि सायद भाजपा को नुक्सान ही उठाना प्रेक्टिकली जो इस वकत मुझूदा जो परत्यासी बनाए गए है उनका तो रिकॉर्ड है अरियाने के अंदर फार्मिसी कॉंसिल के वो चेर्मेन रहे वहाँ पे जितने भी लाइसन जारी हुए उन सब का जो खेल खेला गया वो सब के सामने है उसके लिए देखी मैंने या आपने कोई सिकायत नहीं की विभाग ने खुद जाच की और पाया कि भी वो इस बात के लिए पैसे का चलन हुआ है और F.I.R. दर्ज हुई विभाग की तरफ से F.I.R. दर्ज हुई और गिरिफतारी के वार्ण जारी हुए और स्रीमान जी जो है ना मुखे मुंतरी के आवाज पर चुकते परे रहे दो महीने तीन महीने और फिर खटर साब जो की मुखे मुंतरी थे और वो इस बात के लिए तो मैं उनकी ताहिद करूँगा कि यारी हो तो ऐसी हो बचाव करे तो ऐसा करे कि वो अपने आदमी को मजाल है उसकी तरफ अउली भी उठ जाए बगर जाच के बगर किसी उसके उनोंने उनको क्लीन चीट दे दी अमामला रफाद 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 फिर केंसिल भी होगी अप तो शायद हो पाजानी उसका क्या हसर रहा और उसके साथ ही साथ सिरीमान जी जो थे जो परत्यासी हमारे भाजपा के हैं वो फ्रिदाबाद नगर निगम के गोटाले कि से छिपे हुए हैं पहले 200 कुरोड का आ लेकिन बाद में वो बढ़के 600 कुरोड रुपे का हुआ अब तो लोग कह रहें 2000 कुरोड तक का चला गया मामला उसके अंदर तो कई IS भी संदिप थे लेकिन फाइनस कमेटी जिसकी रिकमेंडेशन से वो बिल पास हुए रागे गए वो फाइनल अस्वारेटी का कमिशनर ह लेकिन उस जाच का रहा क्या है वो आग लगा दी गई जी रिकार्ड फूग दिया गया और आद तक उसका कुछ चाता पता नहीं जी तो इस तरह के घपले और इस तरह के घोटाले हो आप देखिए 2014 कांग्रेस पार्टी कितनी बदनाम रही कोल स्कैम और दूसरे तीसरे ए केजरिवाल साहब कहते हैं कि 10 AC लग रहे हैं आज वो संख्या खरबढ़ कर मुख्यमंत्री आवास पर 50-60 से उपर हो गई है लेकिन वो जो लगे उस वकत उन आरोप की वज़े से कभी वो काणी मुझी के खिलाफ और कभी वो हमारे वो थे सुरेश कलमाडी इवन सीला दिक रहे हो और यहां पर हम वो सरकार अच्छी भली इन घोटालों स्कैम की वज़े से कॉंग्रेस को लोगों ने रसातल पे पहुचा दिया हम जो 400 कभी होती थी वो 40 पे लागे चो चोड़ दी 44 जी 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 तो बही जंता इस बात का तो देखिए वो लेती है संग्यान हम अब जो मैंने बताया के नगर रिंगम के फार्मीय कोंचिल के इतने घोटाले है ने किसी को बंदे की अले यहां आ जाती है कि फाइर हुई जी वो फाइर कैंसी लोगे इसका मतलब सरकार की नजर में वो दोशी नहीं है सरकार की नजर में क्यों वो मुख्यमंत्री ने देखिया आप हमारा मुख्यमंत्री की जो पावर से उसके आगे सरकार क्या है मुख्यमंत्री ही सरकार मालनों अब जिसको देख लिए जब दोशी वो है जिसपर आरोप सिद्ध हो जाए बडोशी तो अटे ना जिवे उने से पहले उसकी वो इसको रफादफा जी अगे चले ना तो सिद्ध कहां से होगा उसका से एक स्टेप होता है सबसे पहले एफाइ अर्दर्ज होगी जी उसकी बागता जांच होगी जांच के बाद जो है ना चार सीट तियार करेगा डिपार्टमेंट हूं पुलिस डिपार्टमेंट है वो फिर उसको कोर्ट में पेस करेगा कोट में फिर वो केश चलेगा तभी तो आगे कारवाई हो उन्हें कहा कि इसके अंदर कुछ है नहीं और को पुलिस ने कह दिया आपने मान लिया अपने भी मान लिया कोई रिपोर्ट आई है क्या को टेबल करें जो है ना वो लोगों को बताए जाए वो विदान समा में उसको टेबल करते हैं वह यह जांच करें की है किस ने जांच की है आप बता दीजिए किसी अधिकारी ने जांच कियो और वह जांच की रिपोर्ट क्या है बता दीजिए द दिखा दीजिएगा माले के लोग यहां तो हुई नहीं ना भाई जो सब्सक्राइब वह सही मुख्यमंत्री आप देख लीजिएगा संदीप जो उस वकत के हमारे खेल बंत्री उनके बारे में भी यही हुआ संदीप सीफ को तो कोट ने माल लिया कि बहुत दूशी का चंडीगर्ड पुलिस में हुआ है अर्याने के पुलिस ने तो उल्टा उस कोच के खिलाफ जो जहां शुरुक बिठा दी ताकि उसके प्रेशर डाला जाए और वो उसको बैठाया जाए तो यह तो हुई फारमेसी क काश्तिंग की रिपोर्ट थी जानारक्षण वारे जो डीजीपी उसको चांट के लिए के आए कि भी बहुत इमानदार और बहुत ही काविल लाग्य अच्छा नाम रहा है उनका और उन्होंने निश्पक्स जाच किये जैसा कि अब वो जांच की रिपोर्ट का बना किया अब यह तो बढखल की जन्ता वो जो जांच करेंगी एक चीज और यह तो आपने वोता है फार्मेसी काउंसिल का जो फाइर होई जी आप कह रहे हो कि वो जो नगर निगम वाला महामला उसमें भी कह रहे हो कि इन पर उगली है उगली नहीं पर फाइनस कमेटी के चेर्में जो और आप पारशam होो और वह यह गफले हो रहे है ए उसमें इरल आपका नाम कैसे आएगा ऐक नाम त्हुनिक आएगा ना जो से इन वो होंगे हुं भार फांगी तो नि है इसाओर अनी शितर्क लिए पर फारी डर्ज कराए कॉन मैं हूं आप करवा सकते है चलिये आप क अगलिफ हो तो उसकी F.I.R. नहीं हो ती कई बार तो F.I.R. तो दर्ज होने ही नहीं देते ना जाच होने ही नहीं देते कितने दिन यहाँ पे लोग जो एनेक वो हमारा संगठन था जिसमें वो हमारे वो संत हैं Swamiji क्या नाम है प्रिदाबाद में वो लोग दर्ने पर बैठे रहे रहे राम केवल राम केवल अंशनकारी बाबा उनके लिए कहते हैं लोग वो तो वैसे ही हैं उनका कोई सब्सक्राइब करें लुग के लिए विवक्ष के हाथ में कहलते थे इसलिए कहीं बैठ जाते थे वह तो कहेंगी सरकार तो लांचन लगाएगा अपने आदमी को बचाने के लिए कुछ भी कहेंगी कि इसका आम जनता पर भी कुछ प्रभाव है क्यों नहीं पड़ेगा देखिए इन बातों को कहां तक चुपाऊ गया कब तक चुपाऊ गया जनता तो सब कुछ देखती है जनता तो आई ना है जी और इस चीज़ को भली भांते देख रही है और उसका नतीजा तो आच्छ कि अधर ऑनने से कैंड़ेट हैं जी उनका एक भाषन सुन रहा था इक जी सोचल मीडिया पर रही हां हां वो कह रहे थे उस भाषन में कि जो भारती जनता पार्टी ने जिनको कैंड़ेट बनाया भी जै पी को बढखल का कैंड़ेट नहीं मिला जी क्या यह भी चुनाव मे पुराने हमारे एक्स ची मिनिस्टर एक्सीम सुपर सीम उस वकट एक्स तो वह गये जिनका दखरांदाजी बंद हो जाए बंद हो जाए बाजपा के निता मिले थे बीच में बात मिला रहा हूं वापिस आएंगे जी तो चुनाव लणना चाह रहे थे जी बाजपा में मंठाच करके मिली डर्मार में यदे कि दूके शवार लडने का मwart ठाट तो चुनाव लड़ने की मन की सौच करके मैं गया मनोर लाल जी के मोई मालॉलाल जी मेरा द्यान रखो मनोर लाल जी ने उनको भेस दिया धर्मेंदर परधान के पास जी मैं तो खुछ कि देखो हमारे तो सब कुछ करता दरता मनोरलाल जी है और भाई वह साड़े नौ साल पूंदास साल सीम रहे हैं उनकी रिकमेंडेशन आएगी जी तो मुझे कह रहे थे कि मैं दर्मेंदर परदान के हां से मैं पूछा फिर मनोरलाल जी क्या गई के लिगनी में अपने घर चल हैं उनका यह लाडला बेटा कहलाता है अच्छा और देखिए कोई ना कोई तो गुण होगा बेटा या तो कमाउ हो है या उसमें कोई और दूसरे गुण हो उसके कारण से उन दोनों ने मिलकर यह टिकट का जो है आप में कहा ना भी टिकट कैसे क्यों मिला यह सीमा जी का परची तो गटा शहा है कि मैं कोई शैक पिछे अंदर आम बात। में तो बूस избha но कि यह मुद्दा भी और यह क्या वाद का मैं दूसरे कषिेतर से है, एटिनाइन से हां, तो दूसरे कषेतर के आदमे को यहां टिकर देना जैसें कि यहां और टीकर थी थे, उनका कहने का यह भी तात्प्रीय हो सकता है कि उनको टिकर ना दे कर Quant तो क्या लगता है उसका फरक पड़े का कोई क्यों ने कड़ता पड़ता है आप जनता को इस बात का भाही केंडिडेट हो तो उसके लिए थोड़ा फरक तो आता ही है तो बहुत बड़ा नेता हो और कभी चल जाए तो अलग बात है वरना नुक्सान तो हमेशा रहता है अपक सीजर जहां आपका घर है मुझे लगता उससे कोई लगवग चार फरलांग दूर होगा जी सीमा त्रिखा जी का घर जी क्या लगता सीमा त्रिखा का कोई टेस्ट तो बहां तक हवाएं बड़ा संकेत देती है जी कोई हवाएं संकेत दे रही हो क्या सीमा त्रिखा है और बहुत अंतर होता है वह उपर से कहेंगी लेकिन जहां तक है उनकी निरासा और उनके आदमी जो है सब्संकें वही से मिलता ना उनके वरकर हैं उनके सरकल है वह उनका एक्टिवीटी और अपनाते हैं उससे पता लगता है तो नहीं है इस वाकत में था उसका भी में वीडियो देख रहा था हमारे स्टाफ के लोग गए हुए थे जिए रिकॉर्ड करकर देख रहा था एक शायद तीन नंबर में प्रोग्राम उनका हो रहा था कोई एक उसके जो जैसे प्रोहित ट्राइप के लोग कह सकते हैं उस ट् स्टिंग वाला खेल कुछ है कुछ है यह राजमीती में चलता है यह इस तरह के जो लोग है ना मैं समझ गया जहां बोल रहे हैं वो पहले कभी एसी चौजशाब के बहुत नजदीक रहे मैं नाम से नहीं जानता हूं सब्सक्राइब मैं जानता हूं मुझे अच्छी तरह यहां आपका इस तो उनके बहुत काबू में रखते थे उसके बाद जब हावा पल्टी उनको छोड़ दिया तो ऐसे लोग तो एक शब्स आता है एक शब्स आता राजपूत हां एक तो राजपूत होते हैं राजपूत चत्री हो इसारा करते हैं एक बात तो सही है वो बात चल लिए किस तरफ से बढ़ रहें राम बिलास पासवान राव इंदर जी सिंग भी मौसम भी तो यह इस तरह के लोग जो है ना वह इंडित करते हैं सारा देते हैं कि हवा किदर चल लिए और किदर जाने में फाइदा है तो वो तो उदर जाएंगे जाएंगे और यह राजनिती में जो है उमीदवार कहिए उसकी मजबूरी होती है आने वाले को ठुकरा नहीं सकते हैं पता होता है लेकिन फिर भी बहुत सी चीज़ें होती है चले अंतिन स्वाल पर और चीज़ें इसमें जुड़ी होई यह लोग यह कहते हैं देखिए पिछला चुनाव आ कि आपके कारन तो थे अपिछे उस बार वी आप हैं लेकिन चुनाव जो पिए्लिवार हा रहा हम आपके साथ नहीं थे इसमार हम आपको साथ यह हम आपके साहा जीतने जा आप करहे है कशाचार हम कastा हैं अब खोड़ी है हृ तो अस बात-वेमरे नहीं करते हैं एक panिल कर तो आपने कहा आरोप बता रहे थे जी कि उन पर कि फार्मेसी काउंसिल वाला चेयर्मेन वाला होते हुए और उसमें और नगर निगम में एक पुरानी कहावत है या एक मैं उसको उक्ति कह दूँ जी नाम आता है बद अच्छा बदनाम हो रहा है जी क्या विपक्ष की साजिस्तु नहीं है दरेसद लख्खा को बदनाम करने की नाम चलाव से पहले ही हो चुका एफाई आर दर्ज तो विपक्ष ने नहीं करवाई यह गोटाले विपक्ष का तो आथ नहीं था यह करवाने में गरफतारी से बचने के लिए मुख्यमंतरी का दखल बहुत ज्यादा रहता है जिसका वह बचाव करें हो साथ जिसके तरफ वह आख उठागे देख लेए वह बहरा जाता है तो यह तो पहले से हैं अब इसमें विपक्ष क्या करेंगा चलिए फरेदाबास संसदीय चेत्र की बात तो अगली किसी वीडियो में करेंगे य बढखल कि आप मद्दाता हैं बढखल की समस्याओं को भी बड़े पास से जानते होंगे बढखल की दो प्रमुक समस्याओं और अंत में यह बता देना कि बढखल की चुनावी जो हवाएं फिजाएं क्या संकेत दे रही है कौन चुनाव जीत सकता है देखिए बढखल फि कि आप टो सांटनरे खां rozp मिस्रित वह उस कि आवह उसका न तो वहां का जो है समझ्चilation जहां तक ज कर है वो तो फुरए शहर की जी मिजली पानी सदें कई दिन पानी नइंगा ता है सेक्टर की बात कर आप पीने के पानी के लेडेना हैं अभी फिछे दिन वो पांच दिन के अंदर चार दिन के अंदर अधा जड़ाँति की लोग अजादी के अमरुत काल के अंदर मैं भी आपके बात मिला देता हूं पेजल के लिए तरस रहे हो पीने के पानी के उसका कारण पता क्या है कारण बड़ा सीधा चार बूंद गिरती नहीं और जो वहां पे बुस्टर पंप है उसमें पानी जाकर के लुक जाता है पैनल डूब गए मोटर डूब गई उसको फिर निकाल लेंगे फिर उसको पर बेजे सुखाने का फिर टाइम लगे फिर वो हवा ले गई फिर वो फचार दिन पांस दिन के अंदर मुझा पुखता बात नहीं जिस्से पाने की दिक्कत होती हो और इसके इलावा गंदगी कोई किसी तरह का सफाई का नगर निकम की तरफ से जब की पहले जाडू लगती थी आते थे अब कभी निक हाँ कोई व्याइपी आजाए किसी दिन उस पॉकेट में उस एरिया में उन उस गली में पोद्दास पांच लोग आ जाते हैं उस दिन जाडू लग जाती है जैना तो काफी लोगों में निरासा है और जो सतारुड़ दल है उसके खिलाब प्रोपर्टी आइडी का आप ने पूछा कि दो मेरे लिए तो मुस्की लिए है कि मैं दो कौन से गिनाओ बात तो यहीं गिनाएं के मैंने कहा दो अनेक हैं प्रोपर्टी आइडी का मामला है लोग इ कुछी हुए उसमें वो यासी कंपनी ने मैं नहीं कहता है आपकी प्रेस और आपके सब लोगों करोनों रपया वो उनको दे दिया चटा दिया नतीजा क्या निकला अब अब कहते हैं वो दरबार लगाएंगे और दरबारों में वो आपना वो दें अर्दृस्ति ऐसे वो पैचान पत्र है पहली बात तो मुझे यह बताईए यह परिवार पैचान पत्र की जरुरत क्या पड़ी इससे क्या आपने क्या हासिल किया सिवाई लोगों महग दुखी करने हम कहते हैं आप उसमें अपने अप्लिकेशन दे दिया जो आए आप कहते हैं वहीं डाल देंग यह इस तरह का उल्लाना जु बहुत सी चीजें हैं आवारा पशू का है जनता है ज़ाना बताते रहते हैं बड़ और और प्रियास करेंगे जनता का मूल है वह भरे पड़े रहते हैं वही मैं जानना चाहाँ था कि अपर शीटी का नाम है आपके बढ़कर में स्मार्शी ए हमारे किसी नहीं आता हुँ एए सपरहब्रीय है अब произins वेसी सोगात मेली है आप सलकार से नालाज है कौन सी बताईए इतने smart city मिल गई आपको और क्या चाहिए हां यह बाँ ठीक है smart city का जो है ना उसको हम बोट को डाल के अपने गले में घुमते हैं, लोग पर कटाक्स करते हैं, आप स्मार्ट सीटी में हो और आपके पीने का पानी नहीं अगर महमान आ जाए तो हम कहीं चाय के लिए आफी चाहते हैं तो पानी नहीं है पाली पाली प्लाना हो तो चार दिन तक बच्चों को उसके कि चहरा बदलने के बाद कितने महरे बदलते हैं तो बता रहे थे कि चहरा बदलने के बाद भी जो दिलों उतर के देखना होता बात वहां सेита कि अंदर क्या-क्या राज छुप काफी राज बताए बडखल छेत्र में भी चाहेंगे और लोगों से पूछ के बताएंगे कि लोग क्या चाहते हैं इन्होंने बताया कि जिन्होंने पानी नहीं पीने दिया लोग सोच रहे हैं उनको पानी पिला दें आपके बीच आएंगे आपसे पूछेंगे कि किनों ने पानी नहीं पीने दिया था आप लगातार हमार साथ चुड़े रहें देखते रहें देशनों जाना नमस्कार धन्यवाद कर